पेट की गर्मी को जड़ से ख़त्म करने का ऐसा रामबाण उपाय बता रही हूँ दोस्तों, जिनको भी पेट में बहुत ज़्यादा गर्मी है उसके कारण हमेशा खट्टी डकारें और कब्ज की शिकायत बन जाती है। मुंह में छाले हो जाते हैं गर्मी के कारण, अल्सर की समस्या हो जाती है और साथ ही साथ खट्टी खट्टी डकारें जो होती है ना, जिनका हाजमा गड़बड़ होता है, लगातार चलती रहती है। इन सभी समस्याओं से, पेट की सारी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। यहाँ पे मैं ऐसा रामबाण उपाय बताऊंगी जो पुराने ज़माने से चला आ रहा है। ऐसा नहीं कि ये आजकल का उपाय है, बस आजकल इनका जो इस्तेमाल है ना किया नहीं जाता है, लेकिन इनके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। दवाइयों के जैसे ये आपको कोई नुकसान नहीं करता है, तो आप इसका इस्तेमाल गर्मियों के मौसम में कर सकते हो और आपको सौ परसेंट फ़ायदा भी मिलेगा। इससे आपके शरीर की कमजोरी दूर हो जाती है, सभी तरह से ये आपको फ़ायदा देने वाला होता है। और जिनकी पेट में गर्मी बढ़ी हुई है ना, उनके लिए बेहद ही रामबाण है, अपना सकते हो। एक बार में ही पेट की गर्मी को पूरी तरह से शांत कर देता है दोस्तों। बताए गए तरीके से आप इसका इस्तेमाल करना। तो ये है हमारे पास गोंद कतीरा। इसकी जो तासीर होती है ना वो ठंडी होती है। एक आता है बबूल का गोंद, वो तासीर में गर्म होता है, तो उसका इस्तेमाल सर्दियों में ज़्यादा किया जाता है। लेकिन अभी गर्मियों के लिए आपको ये इस तरह का गोंद कतीरा के नाम से जाना जाता है। और जहाँ पे ड्राई फ्रूट या जापे का सामान मिलता है ना, उन दुकानों पे ये बिल्कुल आसानी से आपको मिल जाएगा। ये आपकी पाचन शक्ति को बढ़ाता है और पेट की गर्मी को शांत करता है। तो आपको ले लेना है, एक बार आप पचास रुपये का ले आए, बस काफ़ी रहेगा, पूरी गर्मियों में आपको काम आ जाएगा। ये आपको रोज़ रोज़ नहीं खाना है, सिर्फ आपको एक छोटी सी डली का इस्तेमाल एक बार के लिए करना है। तीन बार में तो इस समस्या से आप निजात पा लेंगे दोस्तों। इस तरीके से गोंद कतीरा आपको बारीक टुकड़ों में भी मिलेगा और इस तरह के बड़े डले में भी मिलेगा। तो जो आप लड्डू बनाने के लिए बबूल का गोंद लाते हैं ना सर्दियों में, वो आपको बारीक लेना चाहिए। और ये है ना गोंद कतीरा, ये आप इस तरह की डली में या बारीक जैसा आपको आसानी से मिल जाए वैसा ही आप ले सकते हो। तो यहाँ पे हमने लिया है गोंद कतीरा। इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है, अगर आपके पेट में भी गर्मी बढ़ी हुई है, भूख नहीं लगती है, खाना खाने के बाद गैस ज़्यादा बनती है, हाजमा ख़राब हो गया है या डकारें ज़्यादा आती हैं, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। सभी समस्याओं से निजात दिलाएगा आपको। तो यहाँ पे आपको एक गिलास में पानी ले लेना है। पानी इतना ले ले आप कि ये आसानी से फूल जाए, क्योंकि आप जितना डालेंगे ना उसका पाँच छः गुना हो जाता है भीगने के बाद में। यानी आपको इसको थोड़ा सा पानी डालकर नहीं भिगोना है। बड़ा गिलास है तो आधा गिलास कम से कम ले लें और छोटा गिलास है तो एक गिलास फुल भर कर ले लें और इतनी डली एक चम्मच के जितना बस आपको ये लेना है। इतना लेंगे आप और इसको आप पानी में डालकर छोड़ देंगे। इसको भीगने में कम से कम बारह से पंद्रह घंटे लगते हैं दोस्तों। यानी शाम को आप भिगोएंगे तो दूसरे दिन आप इसे ले पाएंगे। भिगोने के बाद में और इसको ढककर आप रात भर के लिए छोड़ दें। इसको मैं ढक देती हूँ और सुबह ये किस तरह का मिलेगा वो मैं आपको सुबह दिखाऊंगी।
इसको भिगोए हुए लगभग पंद्रह सोलह घंटे हो गए हैं। हमने शाम को भिगोया था और अभी हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं पंद्रह सोलह घंटे के बाद में। बिल्कुल अच्छे से भीग चुका है। अगर इसके छोटे दाने होते हैं ना तो वो और अच्छे से भीग जाते हैं, लेकिन जो ज़्यादा बड़े डले होते हैं ना इसके, उनको भीगने में टाइम लग जाता है। छोटे दाने होते हैं वो रात भर में भी आसानी से भीग जाते हैं। तो यहाँ पे हमने ये दो जगह भिगोया हुआ है, एक छोटे टुकड़े भिगोए थे इसके जो थोड़े छोटे डले थे, और दूसरा जो है वो मैंने आपके सामने भिगोया था। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे जो छोटे स्लाइस थे ना वो बिल्कुल अच्छे से भीग चुके हैं, और जो बड़ा डला था उसको भीगने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, वो भी इसी तरह का हो जाएगा भीगने के बाद में। लेकिन अभी जो भीगा हुआ है हम इसका इस्तेमाल करेंगे। आप ये समझे कि इसको आप रात भर ज़रूर भिगोएंगे, उससे पहले ये इस्तेमाल करने के लायक नहीं होता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, चार पाँच चम्मच ले लेते हैं। जैसे मैंने एक डला बताया था ना, आप उतना भिगोएं और उसको एक बार में इस्तेमाल करें। तो इसी तरीके से हमें इसका इस्तेमाल करना है। अब इसमें मीठे की जगह आप जो सीटा मिश्री आती है, धागे वाली मिश्री, उसका इस्तेमाल करें। इसको तोड़कर आप पाउडर बना लें और एक चम्मच पाउडर इसके अंदर ऐड कर सकते हो। ये जो मिश्री होती है ये भी आपके पेट के लिए अच्छी होती है, ठंडक देती है पेट को। और अब इसमें हमें डालना है यहाँ पे दूध। दूध आप कैसा लेंगे, ठंडा दूध का आपको इस्तेमाल करना है। जो आप ठंडा दूध, कच्चा दूध नहीं पीते हैं तो आप क्या करें, दूध को अच्छे से गर्म करने के बाद में पूरी तरह से ठंडा करके फ्रिज में रख लें और उसके बाद में इस्तेमाल करें। इस तरीके से आप इसे ठंडा ठंडा बना कर लेंगे तो पेट की जितनी भी गर्मी है, पेट में गैस, एसिडिटी, गर्मी बढ़ने के कारण हो जाती है ना, वो सारी शिकायतें दूर हो जाएंगी, पेट अच्छे से साफ होगा। अब इसको इस तरीके से आपको रई से या विस्क की सहायता से आपको अच्छे से फेंट लेना है। अगर आप इसमें फ्लेवर डालना चाहते हैं, जैसे रूह अफ़ज़ा वगैरह डाल लेते हैं या खस का फ्लेवर डालना चाहते हैं, चॉकलेट का डालना चाहते हैं, तो वो डाल लें आप इसके अंदर, अपने टेस्ट के अनुसार आप इसमें ऐड कर सकते हो। डालकर अच्छे से मिला लें। और अगर आपको इसमें फ्लेवर ऐड नहीं करना है तो बिना फ्लेवर के आप इसे दूध और मिश्री के साथ में बनाकर ले सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको ये लाना ज़रूरी है कि आप रूह अफ़ज़ा लेके आए या बाकी की कुछ चीज़ें, नहीं। पेट की गर्मी के लिए सिर्फ आपको इसमें आपको बस गोंद कतीरा जो होता है ना, इसकी ज़रूरत होती है और इसका अपना कोई टेस्ट नहीं होता है, ये टेस्टलेस होता है। आप अपनी पसंद के अनुसार अगर मीठा डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप बिना मीठे के भी इसे पी सकते हो। जैसे डायबिटीज़ और शुगर के जो मरीज़ हैं वो मीठा नहीं ले सकते हैं तो कोई बात नहीं है, आपको ऐसी समस्या है ना तो आप सिर्फ गोंद कतीरा भिगोकर और दूध में इस तरीके से मैश करके ले सकते हो।
बेहद फ़ायदा देगा। आपकी पेट की जो समस्या है ना, गर्मी के कारण हो, भूख के कारण हो, भूख नहीं लगती हो, गैस, एसिडिटी, पेट साफ नहीं होता हो, सिर्फ आप तीन दिन ले लेना इसको। सुबह सुबह आप ले लें इसे खाली पेट, आप देखेंगे दिन भर आपको एकदम ही अच्छा एनर्जी सी महसूस होगी दोस्तों। दूसरे दिन से ही आप, जैसे आज आपने पिया ना, दूसरे दिन सुबह उठेंगे तो पेट बिल्कुल साफ हो जाएगा। पेट के लिए बेहद ही रामबाण है। गर्मियों में इसका सेवन जरूर करना चाहिए। हमेशा ना करें लेकिन कभी-कभी करें, जैसे आप बाहर की चीज़ें खाते हैं। और इसका टेस्ट जो होता है ना, रूह अफ़ज़ा डालने के बाद में ये फालूदा के जैसा लगता है खाने में, बेहद ही टेस्टी होता है। तो आप इसे ले सकते हो। वीडियो अगर आपको पसंद आता है ना तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिल सके, क्योंकि गोंद कतीरा सभी जगह पे आसानी से मिल जाता है। और वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।